हेलो एब्रीवन कैसे हो आप सब मैं हूँ अभी केमपेगोडा इंटरनाशनल एरपोड बैंगलूरू में और जो मैं जर्नी कर रहा हूं उसका मैंने वीडियो अलग से बनाया है वो इसका लिंक मैंने डिस्क्रेप्शन में डाला हुआ है इस वीडियो में हम एक्स्प्लोर कर और देखते हैं बैंगलूरू एरपोर्ट लाउंज को बैंगलूरू एरपोर्ट का डॉमेस्टिक लाउंज फर्स फ्लोर पर बना हुआ है और इसकी सर्विसेज 24-7 चलती रहती है इस लाउंज की सीटिंग के बारे में बात करें तो इसके एक साइट पर काउच और दूसर साइट पर चेर एंड टेबल्स हैं आईए अब रुक करते हैं इस लाउंज के फूड ऑप्शन की तरह कियोंकि मैं अर्ली मॉर्निंग चार बज़े एरपोर्ट पहुँचा था यह लाउंज ब्रेट्फर्स मेन्यू सर्फ कर रहा था खाने में वेजिटेरियन और नौन वेजिटेरियन ओप्शन्स दोनों ही अविलेबल थे वेजिटेरियन में जैसे छोले कुल्चे, स्वीट कॉर्न, हैश ब्राउन, इडली सामब, एट्सेटरा अविलेबल था और नौन वेज में चिकिन सॉसजेज, स्क्रेंबल एंग यह अब चलते हैं बेकरी सेक्शन की तरफ, जहाँ पर वाइट और ब्राउन ब्रेड्स, मॉफिन, क्रॉसोज और कुछ डेजर्ट्स थे, उसके अलावा वाटरमेलन और मैंगो जूस भी था, फ्रूटी और एपिफिस जैसी साफ ड्रिंग भी यहाँ पे अविलेबल थी, इसके अलावा यहाँ पे hot beverages का section था, जिसमें green tea, awesome tea, hot chocolate, different type of coffees अविलेबल थी, अगर इस lounge की costing की बात करें तो यह around 1200 plus taxes per person होता है, पर अगर आपके पास ऐसा कोई credit card है जिसमें lounge included है, तो यह आपके लिए 100% free of cost होता है, इस lounge में entry आपको सिर्फ आपके departure time से 3 hours पहले ही मिल सक होती है, तो यह था Bangalore airport lounge का review और मुझे comment में बताना आपको कैसा लगा यह video और अगर आप इस channel पे नहीं हो तो please do subscribe to it and press the bell icon and like and share the video with your friends and family, तो चलिए फिर, मिलते हैं next video में, till then take care and bye bye